Hello students, welcome to MDPS Staying at Home Study Program. This is the lecture of 6th class of math subject and today we continue our fourth chapter integers. आज क्या सीखेंगे हम? Addition of integers and subtraction of integers. So इसके कुछ रूल हैं। देखो जैसे rule for additions. First rule क्या है? The first rule says that to add a negative integers and a positive integers move to the right on the number line. जब हम नेगेटिव इंटीजर को पॉजिटिव इंटीजर में ऐड करते हैं तो हमने क्या है, नंबर लाइन पर किस साइड मूव करना है, राइट साइड। जैसे एट माइनस एट, ये क्या हो गया, negative integer, and four, four क्या हो गया, एक पॉजिटिव इंटीजर्स। जब हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो किस साइड मूव करेंगे हम, नंबर लाइन पर राइट साइड मूव करेंगे। सो, देखो ऐड किस में करना है हमने, माइनस एट में, तो माइनस एट कहाँ पे है, यहाँ पे है ना। तो सबसे पहले जो हमें फर्स्ट में नंबर दिया होता है ना उसको नोट कर लेना है हमने नंबर लाइन पर। अब क्या है, माइनस एट प्लस फोर, उसमें फोर हमने ऐड करना है। तो वन साइन क्या है, माइनस का, एंड वन क्या है, प्लस का, तो क्या होता है, माइनस होता है। एट में से फोर माइनस के फोर, आगे फोर के आगे साइन कौन सा आएगा, जिस जो दोनों जो हमें नंबर्स दिए हुए हैं उनमें जो बड़े नंबर के सामने, बिग नंबर के सामने जो साइन है वही हमारे आंसर के सामने साइन आ जाएगा। सो, तो यहाँ पे इन दोनों में बड़ा कौन सा है, एट है, एट के सामने क्या है, माइनस का साइन है। सो आंसर के सामने भी क्या आ जाएगा हमारा, माइनस फोर। तो आंसर क्या आएगा हमारा, माइनस फोर। तो हमने एट से माइनस फोर की ओर चलना है नंबर लाइन पर। सो एट से हम माइनस फोर की ओर चलेंगे तो माइनस फोर यहाँ पे आ गए। तो हमने क्या बोला था रूल में कि हमें जब नेगेटिव इंटीजर में पॉजिटिव इंटीजर ऐड करते हैं तो हम किस साइड मूव करते हैं, नंबर लाइन पर राइट साइड मूव करते हैं, right on the number line, number line पर राइट साइड हम मूव करते हैं। तो हमने भी क्या है, राइट साइड ही मूव किया ऐसे। सेकंड रूल क्या है, According to second rule to add positive and a negative integer start from the positive integer and move to the left on the number line. पहले क्या था कि नेगेटिव इंटीजर में हमने पॉजिटिव इंटीजर ऐड किया था। अब क्या है सेकंड, अब क्या है फर्स्ट पे क्या दिया होगा हमें पॉजिटिव इंटीजर, उसमें क्या है नेगेटिव इंटीजर ऐड करना है हमने। सो, देखो हमें नीचे एग्जांपल दी हुई है, add fifteen and minus seven. Positive integer क्या है फिफ्टीन है, और नेगेटिव इंटीजर क्या है जो उसमें ऐड करना है माइनस सेवन है, है ना। तो फर्स्ट पे हमें क्या नंबर दिया फिफ्टीन, वो भी पॉजिटिव। तो हमने क्या है पॉजिटिव फिफ्टीन, देखो कहाँ पे है नंबर लाइन पर, तो यहाँ पे है। यहाँ से स्टार्ट करेंगे अब फिफ्टीन प्लस माइनस सेवन उसमें हमने ऐड करना है। अब क्या है सॉल्व करो इसको, फिफ्टीन एक साइन प्लस का एक माइनस का है तो क्या होगा माइनस ही होगा, minus seven is equal to कितना होगा एट। साइन किसका रहेगा प्लस का ही रहेगा, क्योंकि जो बड़े नंबर के सामने साइन होता है ना वही साइन हम आंसर में लिखते हैं। यहाँ आपके फिफ्टीन क्या है प्लस का है, तो आंसर भी हमारा क्या आएगा प्लस का आएगा। तो अब क्या है हमने किस साइड मूव करना है लेफ्ट साइड मूव करना है। तो यहाँ पे आ क्या आ गया हमारा आंसर आ गया एट। थर्ड रूल देखो, according to third rule to add two negative integers start from the smallest integer and move to the left of the on the number line. जब हमारे पास टू नेगेटिव इंटीजर्स उनको ऐड करना है, जैसे add minus forty and minus thirty, दोनों क्या नेगेटिव इंटीजर है। तो सबसे पहले क्या है हम नंबर लाइन पर जो फर्स्ट वाला था उसे नोट करते थे। तो फर्स्ट वाला देखो माइनस फोर्टी कहाँ पे है, यहाँ पे है माइनस फोर्टी। अब यहाँ से हमने लेफ्ट साइड चलना है, नहीं तो राइट साइड चलना है। पहले हम इसको सॉल्व करते हैं, minus forty plus minus thirty, इसको सॉल्व करते हैं। माइनस फोर्टी, अब एक साइन प्लस का एक माइनस का, तो यहाँ भी माइनस आ जाएगा माइनस थर्टी। अब टू माइनस दिए हुए माइनस फोर्टी माइनस थर्टी, तो वहाँ पे क्या हो जाता है प्लस हो जाता है, और साइन किसका रहता है माइनस का। माइनस फोर्टी में माइनस थर्टी प्लस किए, फोर्टी में थर्टी प्लस किए सेवेंटी, सेवेंटी होता है। अब क्या है साइन किसका रहेगा माइनस का रहेगा। हमने यही बोला था जो बड़े नंबर के सामने साइन होता है वही होगा। फोर्टी के सामने साइन क्या माइनस का है, तो हमारे आंसर के सामने भी साइन क्या होगा माइनस का। अब ये माइनस फोर्टी से हमने माइनस सेवेंटी की ओर चलना है, तो किस साइड चलेंगे हम लेफ्ट साइड की ओर। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा माइनस सेवेंटी, हमारा क्या आ गया आंसर आ गया।
ऊपर भी हमने क्या बोला था, move to the left on the number line, left side ही चले हैं ना हम, तो ये माइनस सेवेंटी क्या था हमारा आंसर था। और एग्जाम्पल देखो, यहाँ पे add minus sixty five minus eighty six, इनको ऐड करना है, minus sixty five plus minus eighty six, इनको ऐड करना है। करो सॉल्व, माइनस सिक्सटी फाइव, एक प्लस का साइन है एक माइनस का, तो क्या आएगा माइनस का साइन, माइनस एट्टी सिक्स। अब दोनों माइनस क्या है, माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है। अब दोनों को ऐड किया, कितना हुआ हमारा one hundred fifty one, one hundred fifty one क्या हमारा आंसर आया, लेकिन साइन किसका होगा, जो बड़े नंबर के सामने साइन है वही हम इसके आंसर के सामने लिख देंगे। बड़ा कौन सा है, एट्टी सिक्स, एट्टी सिक्स सिक्स के सामने साइन क्या है, माइनस क्या है, तो हमारा आंसर भी क्या है, minus one hundred fifty one. Next क्या है, सब्ट्रैक्शन ऑफ इंटीजर्स, उनको सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं, बिल्कुल ये भी सेम ही होगा। जैसे हमें एग्जांपल दी है, find sixty eight minus thirty, sixty eight में से थर्टी हमने क्या है माइनस करना है। तो फर्स्ट पहले क्या करते हैं हम, जो हमारा फर्स्ट नंबर होता है उसको नोट करते हैं हम नंबर लाइन पर। सिक्सटी एट कहाँ पे है, ये सेवेंटी के आगे होगा ना थोड़ा सा, तो हमने सिक्सटी एट नोट किया। अब सिक्सटी एट में से थर्टी माइनस किए तो कितना आएगा, कितना आएगा हमारे पास, थर्टी एट आएगा। तो थर्टी एट किस साइड आएगा, इस साइड लेफ्ट साइड मूव करना पड़ेगा हमें, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा थर्टी एट आ जाएगा। तो ये थर्टी एट क्या है हमारा आंसर है। नेक्स्ट और एग्जांपल देखते हैं हमें, find fifty seven, fifty seven में से माइनस करना है माइनस ट्वेंटी सेवन, फिफ्टी सेवन में से माइनस करना है, क्या माइनस करना है, minus twenty seven, negative integer minus करना है पॉजिटिव इंटीजर में से। सो, जब हमें ऐसे दिया हो तो फिफ्टी सेवन का फिफ्टी सेवन लिख लिया। अगर एक प्लस हो एक माइनस हो तो, तो क्या होता है वहाँ पे माइनस होता है, लेकिन यहाँ पे दोनों क्या है माइनस क्या है, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा। तो यहाँ पे साइन क्या आ जाएगा प्लस का आ जाएगा, plus twenty seven. Fifty seven में ट्वेंटी सेवन प्लस किए एट्टी फोर, तो हमारा आंसर क्या आएगा एट्टी फोर। सो फर्स्ट क्या करेंगे हम नोट करेंगे कि नंबर लाइन पर फर्स्ट जो नंबर दिया हुआ कहाँ पे है, फिफ्टी सेवन कहाँ पे है, यहाँ पे। अब इन दोनों को जब हमने माइनस किया था तो हमारा आंसर कितना बना था, एट्टी फोर बना था। तो एट्टी फोर किस साइड आएगा, राइट साइड चलना पड़ेगा, तो हम क्या है राइट साइड चलेंगे, तो यहाँ पे एट्टी फोर क्या है हमारा आंसर आ जाएगा।
Rule of the subtraction of integers without number line, number line के बिना कैसे करते हैं? जैसे हमें एग्जांपल दिए minus five hundred forty seven from nine hundred eighty five. Nine hundred eighty five में से क्या माइनस करना है? Nine hundred eighty five minus करना है minus five hundred forty seven. Positive integer में से एक नेगेटिव इंटीजर माइनस करना है, तो क्या आ जाएगा? नाइन हंड्रेड एटी फाइव, दोनों क्या है? माइनस माइनस है, माइनस माइनस क्या हो जाता है? प्लस हो जाता है, फाइव हंड्रेड फोर्टी सेवन। अब इन दोनों को हमने क्या कर देना? प्लस कर देना है। दोनों को प्लस किया, कितना आंसर आया? One thousand five hundred thirty two हमारा क्या आ जाएगा? आंसर आ जाएगा। जब हमें क्या दिया हो, मोर ऑन एडिशन और सब्ट्रैक्शन दोनों दिए हों, एक से ज़्यादा दिए हों, तब कैसे करेंगे? जैसे हमें एग्जांपल दिया है यहाँ पे, सॉल्व 215 प्लस ब्रैकेट में क्या है? Minus twelve plus five hundred forty nine plus bracket में फिर थ्री हंड्रेड फिफ्टी वन। इसको हमने कैसे सॉल्व करना है? इसमें सबसे पहले क्या सॉल्व करेंगे हम कि जो प्लस वाले हैं उनको, एडिशन वाले हैं उनको क्या कर लेंगे, अलग से सॉल्व कर लेंगे। तो प्लस वाले कौन कौन से हैं? टू हंड्रेड फिफ्टीन है एक तो, और कौन सा है प्लस वाला? फाइव हंड्रेड फोर्टी नाइन। इन दोनों को हम अलग से क्या कर लेंगे, प्लस कर लेंगे। Two hundred fifteen and five hundred forty nine को प्लस किया, कितना आंसर आया हमारा? सेवन हंड्रेड सिक्सटी फोर ये आया। अब क्या जो रह गए थे उनको सॉल्व करना है। क्या क्या रह गया था? माइनस ट्वेल्व प्लस ब्रैकेट में minus three hundred fifty one, यही रह गया था। माइनस ट्वेल्व, एक प्लस का एक माइनस का साइन है तो माइनस साइन आ जाएगा three hundred fifty one. Minus minus क्या होता है? प्लस होता है। साइन किसका रहेगा? जो बड़े नंबर के सामने साइन है। बड़े नंबर के सामने साइन क्या है? माइनस का है। दोनों को प्लस किया, कितना होना? Three hundred sixty three. तो ये था हमारा जो रह गए थे उन नंबरों को सॉल्व करने के बाद इतना आ गया। प्लस वालों को सॉल्व किया था सेवन हंड्रेड सिक्सटी फोर आया था। अब माइनस वाले जो रह गए थे उनको सॉल्व करने के बाद minus three hundred sixty three. अब क्या है, सेवन हंड्रेड सिक्सटी फोर में से प्लस ब्रैकेट में क्या है, minus three hundred sixty three क्या करना है, प्लस करना है, seven hundred sixty four plus minus three hundred sixty three, ये क्या करना है, प्लस करना है negative integer. Seven hundred sixty four, एक साइन प्लस का एक माइनस का, तो क्या साइन क्या है, माइनस का, minus three hundred sixty three, इन दोनों को माइनस कर दो, माइनस करके कितना आ गया, फोर हंड्रेड वन, ये क्या आ गया हमारा आंसर आ गया। So here we complete our today's lesson. So thank you to our students.